आज की इलेक्ट्रिकल वीडियो में जानेंगे room heater, क्योंकि दोस्तों सर्दी का समय आ गया है, बहुत ही ठंडा लग रहा है और हमें room heater चलाने की ज़रूरत है। और यह सोच में पड़ते हैं कि कितना एम mm का वायर है, कहीं room heater चलाएँ तो वायर जल ना जाए, ये सब परेशानी से दूर करूँगा मैं दोस्तों। और कुछ लोगों का एमसीबी बार बार ट्रिप आ रहा है, उसे भी जान लेते हैं कि room heater चलाने से क्यों एमसीबी ट्रिप आ रहा है, ये सब के बारे में जानेंगे। और साथ ही जानेंगे कितने वाट के room heater में कितना एम mm का wire लगाना सही होगा जिससे एमसीबी सही तरीक़ा से काम करे। और साथ ही जानेंगे कि room heater के लिए कितना एम्पियर का एमसीबी लगाना सही होगा, ये सब के बारे में जानेंगे। और इस चैनल में नए हो तो चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब कर दें। और दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे पास एक room heater है जो सर्दी के समय यूज़ किया जाता है, जो कि इसे हम कहीं भी कनेक्शन नहीं करना है, जैसे कि बेड स्विच के पास या फिर छः एम्पियर सॉकेट या फिर इन्वर्टर लाइन में इसे कनेक्ट नहीं किया जाता है, क्योंकि यह room heater एक हज़ार वाट, दो हज़ार वाट, तीन हज़ार वाट के आते हैं, इसे पावर सॉकेट में यूज़ किया जाता है। सबसे पहले दोस्तों हमें room heater चलाने से पहले हमें हीटर का एम्पियर पता करना होगा, तभी हम पता कर पाएंगे कि कितना स्क्वायर एम mm का wire लगाना सही होगा या फिर कितना एम्पियर का एमसीबी लगाना सही होगा। सबसे पहले हमें इन तीनों हीटर का एम्पियर पता करना होगा। दोस्तों सबसे पहले हमें एम्पियर पता करने के लिए सूत्र पता होना चाहिए। और दोस्तों सूत्र देख सकते हैं इस प्रकार से होता है। दोस्तों यह पावर का सूत्र है और हमें धारा का मान ज्ञात करना है, मतलब करंट का मान ज्ञात करना है। तो देख सकते हैं I equal to power upon V, इस फार्मूला में मान रखना है दोस्तों तीनों हीटर का। तो बारी बारी से मान रखेंगे तो हमें सभी का एम्पियर पता चल जाएगा। और दोस्तों तीनों हीटर का हमें वाट पता है, जैसे कि पहला हीटर है एक हज़ार वाट, दूसरा है दो हज़ार वाट, तीसरा है तीन हज़ार वाट। और मान लो दोस्तों हमारे घर में दो सौ वोल्टेज आ रहा है और हमें पता चल गया कि पावर कितना है और वोल्टेज कितना है। अब हमें एम्पियर का मान पता करना है। तो दोस्तों एम्पियर का मान पता करने के लिए इस सूत्र में मान रखते हैं इस प्रकार से। और देख सकते हैं पहला हीटर जो एक हज़ार वाट है उसमें पाँच एम्पियर प्राप्त हो गया। अब दूसरा हीटर देख सकते हैं इस प्रकार से, इसमें भी मान रखते हैं तो हमें दस एम्पियर मिल गया। और दोस्तों इसी प्रकार से तीसरा हीटर तीन हज़ार वाट है, उसमें भी देख सकते हैं पंद्रह एम्पियर मिल गया। और दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से तीनों हीटर का एम्पियर पता चल गया, आप देख सकते हैं इस प्रकार से। और दोस्तों आप देख सकते हैं इस प्रकार से एक सारणी है जिसे आप देख सकते हैं, जो कि पहला साइड में लिखा है स्क्वायर एम ए wire लिखा है। उसके बाद आप देख सकते हैं current rating wire capacity ampere लिखा है। उसके बाद तीसरे नंबर के डिब्बे में आप देख सकते हैं करंट ब्रेकर इन एम्पियर लिखा है। तीनों आपको पढ़ के आप देख सकते हैं। और दोस्तों हमारे पास मान लो पहला हीटर जो कि एक हज़ार वाट है वह पाँच एम्पियर लोड ले रहा है, उसके लिए हमें एक स्क्वायर एम एम पर्सनल लेते हैं तो यह वायर सही से काम करेगा। लेकिन एक स्क्वायर एम एम के लिए हम छः एम्पियर एम सी बी लगाते हैं तो ट्रिपिंग बार बार समस्या आ सकता है। इस कारण हम 1000 वाट हीटर के लिए डेढ़ स्क्वायर एम एम वायर का यूज़ करें और साथ ही 10 एम्पियर एमसीबी का यूज़ करें जो सही तरीक़ा से चले। अब दोस्तों बचा 2000 वाट रूम हीटर और 3000 वाट रूम हीटर, दोनों के लिए दोस्तों ढाई स्क्वायर एम एम वायर का यूज़ करें और साथ ही 16 एम्पियर एमसीबी का यूज़ करें। और दोस्तों 3000 वाट के लिए पर्सनली आप ढाई स्क्वायर एम एम वायर का दें और साथ ही यदि 2000 वाट रूम हीटर का यूज़ कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा चला सकते हैं, लेकिन 3000 वाट के लिए पर्सनल वायर दें। और दोस्तों इस तरह से आप एमसीबी और कितना स्क्वायर एमएम का वायर लगाना है आपको पता चल गया होगा। और दोस्तों इसी तरह के नॉलेज वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।